Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Radhika style. तो आप सभी कैसे हो गाइस? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आपकी जो आज की जो वीडियो आपने देखा नहीं तो आयो, और ये वीडियो आपने देखा नहीं तो मिस करोगे ये सभी चीज़ों को, ठीक है। बेजान रुखी सुखी बाल है, बालों में बहुत ही ज़्यादा dandruff है, बाल जड़ों से गिरती है, बीच में टूटती है, बालों की साइन खो चुकी है, बाल बहुत ही तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है, बहुत ही तेज़ी से गिर रहा है और आपकी dandruff बहुत ही ज़्यादा सर पे है और साइन आपके बालों में नहीं है, ठीक है। बाल बहुत ही ज़्यादा खाली खाली पैचेस दिखने लग चुकी है, वहाँ से बाल ग्रोथ नहीं हो रही है, आपके बाल तेज़ी से लंबे नहीं हो रहे, ब्लैक नहीं है, सफ़ेद हेयर है। इन सारी सारी परेशानियों की, सारी प्रॉब्लम्स की एक सॉल्यूशन आज मेरे पास है। एक चीज़ बताना चाहूँगी, आज तक शायद यूट्यूब में ये चीज़ नहीं शेयर किया होगा, ऐसी हेयर ऑयल किसी ने शेयर नहीं किया होगा। इन सभी परेशानियों के लिए आज मैं आपके साथ एक हेयर ऑयल बहुत ही अच्छी शेयर करने वाली हूँ। डेफिनेटली इसको एंड तक देखना, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, लाइक ज़रूर करें, इसको शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। Instagram हो, फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, कहीं पे भी इसको शेयर कर दो, चाहे ये लड़का हो, लड़की हो, ओल्ड हो, जवान हो, बूढ़े हो, सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हो ये हेयर ऑयल को, ठीक है। ये हेयर ऑयल बनाने के लिए गाइस अपने सबसे पहले लोहे की कढ़ाई लेनी है। लोहे की कढ़ाई, हाँ जी हाँ, लोहे की कढ़ाई लेना है आपको। इसको उसके ऊपर आपने 1 कप, आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रखना चाहते हो 2 कप डालिए, 3 कप डालिए, ठीक है। मैंने यहाँ पे 1 कप ऐड किया हुआ है सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, ठीक है। तो मस्टर्ड ऑयल के जगह यदि सरसों का तेल आपके पास नहीं, सरसों का तेल आपको सूट नहीं करता या आपके पास नारियल का तेल है, कोकोनट ऑयल है, तो 1 कप कोकोनट ऑयल ऐड कर लीजिए, ठीक है। या तो मस्टर्ड ऑयल या कोकोनट ऑयल, दोनों में से एक आप यूज कर सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है गाइस, ये है नीम के पत्ते। नीम की पत्ती मैंने इसको पेड़ों से तोड़ा था गाइस, और इसको अच्छी तरीके से वॉश करके धूप में मैंने बहुत पहले, 1 महीने पहले उसको मैंने धूप में अच्छी तरीके से सुखा के उसको मैंने हल्का तोड़ के रखा हुआ था, ठीक है, लिफाफे में उसको बंद करके। और दूसरी तुलसी के पत्ते तो जो है हर किसी के घर पे पौधे होते हैं, ठीक है, लगाया होता है, तो उसके पत्ते मेरे घर पे भी था, तो मैंने उसके पत्ते पत्ते तोड़ के उसको अच्छी तरीके से वॉश करके और उसको मैंने अच्छी तरीके से सुखाया, और ये देखो सूखा हुआ है। और ऐसे अपने रखना है नेचुरल तरीके से अपने बालों के लिए। अब क्या करना है, अपने आपके पास नारियल का तेल है तो नारियल का तेल आपने 1 कप ऐड कर लो, और उसके बाद उसको अच्छी तरीके से सरसों के तेल को अच्छी तरीके से उबालना है, उस पर धुआं निकालना है, नारियल का तेल को हल्का गर्म करना है, ठीक है। तो उस पर 1 चम्मच आपने मेथी की दाना ऐड कर लीजिए और 1 चम्मच आपने ऐड करना है जो नीम की पाउडर है 1 चम्मच ऐड कर लो, तुलसी की पाउडर है, पत्तों की पाउडर है तो वो भी 1 चम्मच ऐड कर लो। और उसको जलाना नहीं, हल्का अपने लोहे की कढ़ाई में सरसों की ऑयल गर्म करोगे गाइस, तो गर्म करोगे तो वो तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा और उसको गैस को बंद कर देना, ठीक है। बंद करके मेथी ऐड करना है, वो जलना नहीं चाहिए, कोई भी चीज़ जलनी नहीं चाहिए। और तेल को इतनी तक ही रखे कि उसको हल्का ब्राउन बना सके, गोल्डन ब्राउन होने तक उसको भूनना है, यानी कि जलाना नहीं, काला नहीं बनाने है, ठीक है गाइस। और आपने 1 चम्मच मेथी दाना ऐड कर लो, 1 चम्मच आपने पाउडर है तो नीम की पाउडर ऐड कर लो और 1 चम्मच तुलसी की भी पाउडर ऐड कर लो। और आपने ऐसे पत्तों को रखा है आपके पास है तो पत्तों को 1 चम्मच ऐड कर लीजिए, 1 से 1.5 चम्मच ऐड कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो है तुलसी की जो पत्ते ऐसे सुखा के रखा है उसको भी 1 से 2 चम्मच जितना आपने इसके अंदर ऐड करना है। अच्छी तरीके से मिक्स करना है, हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक उसको अच्छी तरीके से रखना है। और इसको कम से कम ढक के रख दीजिए, लोहे की कढ़ाई में छोड़ दीजिए आपने 2-3 घंटे के लिए इसको छोड़ दीजिए। जब ये ठंडा हो जाएगा हल्का गुनगुना करके, या ऐसे ठंडे को एक बोतल में आपने कांच की बोतल में आपने इसको स्टोर करके रखना है, जैसे मैंने रखा हुआ है, ठीक है गाइस। और प्लास्टिक की बोतल में बिल्कुल भी ना रखे, कांच के बोतल पे रखे। और आपने यहाँ पे हमने नीम ऐड किया है, और नीम हमने ऐड किया है, नीम क्यों हमने ऐड किया है, आपकी स्कैल्प पे, हेयर पे जितने भी ज़्यादा dandruff हो, जितनी भी ज़्यादा इचिंग होती है, इन्फेक्शन हो, ये टोटली ठीक करता है गाइस। और आपकी हेयर की स्कैल्प पे ही प्रॉब्लम से तो बाल गिरता है ना गाइस, तो आप सबसे पहले आपके बालों को लंबा करना चाहते हो, गिरने से रोकना चाहते हो, तो डेफिनेटली पहले आपके बालों की जड़ों को मजबूत करो और स्कैल्प को ठीक करो, तभी आपके बाल जड़ से गिरना बंद हो जाएगा, बीच में टूटना बंद हो जाएगा और बाल तेज़ी से ग्रोथ हो जाएगा। जहाँ भी बाल नहीं है वहाँ से भी बाल उगने लग जाएगा, आपकी hair growth हो जाएगा, ठीक है। उनकी काम ये है, आपकी हेयरों को बढ़ने के लिए मदद करता है। आपकी जो हेयर स्कैल्प की जो होल्स होती है, बाल जहाँ से उगती है उस स्कैल्प की जो होल्स को, पोर्स को वो क्लीन कर देता है, डीपली क्लीन करके उसको अच्छी तरीके से फास्ट ग्रोथ करने के लिए अमेजिंग काम है नीम का पत्ता ये करता है। इन्फेक्शन को दूर भगाता है, dandruff को भगाता है, इचिंग को भगाता है, ठीक है। और आपकी बालों की जड़ों को क्योर करता है गाइस, बहुत ही अमेजिंग है। तुलसी के पत्ते तो पता ही है, आपकी जो भी आपकी इन्फेक्शन हो उसको ठीक करता है तुलसी के पत्ते, जैसे भी जख्म हो उसको भी ठीक करता है, dandruff को भगा देता है, यानी कि शुद्धता, क्लीन एंड क्लियर करता है आपकी स्कैल्प को जड़ से। तो ये आपके बालों की जड़ों में लगाओगे तो आपके बाल बहुत ही जो भी प्रॉब्लम से अंदर जाके डीपली उसको क्लीन करके आपके बालों को ग्रोथ करने के लिए मदद करता है। लोहे की कढ़ाई ऐड किया है, लोहे की कढ़ाई से आयरन निकलता है। आयरन की वजह से आपकी जो हेयर की जड़ें में से जो भी बाल सफ़ेद उगता है वो धीरे धीरे करके मस्टर्ड ऑयल, सरसों की तेल भी आपके बालों को नरिशमेंट देता है। और इन सभी चीज़ों को एक कांच की शीशे की उस पर स्टोर करके रखो और जो भी ये चीज़ है आप नेक्स्ट हेयर ऑयल में इसको ऐड कर सकते हो, इसको फेंकना नहीं है गाइस। और मेथी का काम है आपकी जो भी dandruff उसको ख़त्म करेगा, बालों को मजबूत, बालों को जड़ों से मजबूती देता है, जो भी प्रॉब्लम से बाल से हटा देता है और बाल गिरना बंद कर देता है, तेज़ी से उगने के लिए मदद करता है। अंदर जाके जो भी बैक्टीरिया है, जो भी कीटाणु है, होल्स के अंदर और पोर्स के अंदर जाके उसको उसके साथ फाइट करता है और उसको ख़त्म कर देता है। और आपके बालों को बहुत ही हेल्दी करने के लिए भी मेथी अमेजिंग है। बोतल में आपने रखना है स्टोर करके, कहीं कभी कितने महीने रख के आप इसको यूज़ कर सकते हो, कभी ख़राब नहीं होगा, ठीक है। जब भी लगानी है थोड़ा सा आपने कौली में लेना है, इसको थोड़ा सा आप बोतल के अंदर डाल के रखिए। तो आपने इंग्रेडिएंट्स ऐड किया था, इसको आपने ऑयल के अंदर थोड़ा सा ऐड करके रख लीजिए ताकि इसके गुडनेस ऑयल में आते रहे आते रहे, ठीक है। और आपने थोड़ा सा चीज़ को आपको दिन में लगाना चाहते हो तो 2-3 घंटा आपके बालों में रखना है, ठीक है। और रात को लगा के सोओगे तो आपने अच्छी तरीके से पहले जड़ों में, स्कैल्प में पूरा अच्छी तरीके से लगा लो, मसाज करो, हेयर लेंथ पे लगाओ और इसको ऐसे ही किसी शावर कैप से ढक के या किसी कपड़े से ढक के सो जाओ, या सुबह दिन में भी 3-4 घंटे आपने हेयर ऑयलिंग करके हल्का मसाज करके आपने इसको रखना है। उसके बाद आपने नॉर्मल शैम्पू से वॉश करो, ठीक है। और ऐसे जब भी नहाने जाते हो इसको करो, रेगुलर करो, हफ्ते में कम से कम 3 बार इसको ट्राई करो। आपकी जो हेयर है सच में ना तो कभी झड़ेगा ना टूटेगा, बहुत ही तेज़ी से लंबे घने बाल आपको मिलेगा। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करना बिल्कुल ना भूलो और लाइक ज़रूर करना और Instagram पर फॉलो करो। बस और भी वीडियो चाहते हो और भी रेमेडी चाहते हो कमेंट करो। बस आज के लिए इतना ही। Take care guys and bye.